मार्केट में पैसे कमाने के लिए चाहिए रहते हैं स्किल्स, लेकिन ये इतना भी कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस नहीं होता है दोस्तों। अगर किसी शेयर के कैरेक्टरिस्टिक्स को आप समझ गए तो बड़ी आसानी से आप अच्छे पैसे कमा सकते हो। Basic buy low sell high वाली स्ट्रेटेजी अप्लाई करके या IN एंड OUT करके, यानी कि किसी शेयर में आप तब बाय करते हो जब उसके भाव नीचे में आपको मिल रहे हैं और तब सेल कर देते हो, यानी कि प्रॉफिट बुक कर देते हो जब उसके भाव ऊपर है, यानी कि प्राइसेस ऊपर है। अब कोई भी स्ट्रेटेजी दोस्तों गलत या सही नहीं होती है, रिजल्ट ही यहाँ पर जज बनकर हमें फैसला सुनाती है कि हाँ, इस स्ट्रेटेजी से पैसे बने तो ये अच्छी स्ट्रेटेजी है, इस स्ट्रेटेजी से पैसे नहीं बन रहे हैं तो ये अच्छी स्ट्रेटेजी बिल्कुल नहीं है। उसी तरह आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक ऐसा एडुकेशनल कंटेंट जहां पर मैं एग्जाम्पल के लिए एक कंपनी को रेफर करूंगा, क्योंकि यहां पर अगर किसी को IN और OUT करके पैसे कमाने हैं, यानी कि बाय लो सेल हाई करके पैसे कमाने हैं, तो उस केस में कैसी कंपनियां चुननी चाहिए और क्या पॉइंट्स आपको देखने चाहिए जब भी आप IN और OUT वाली स्ट्रेटेजी के लिए शेयर्स चुनते हो अपने वॉच लिस्ट में लगाने के लिए और उनमें आगे ट्रेड करने के बारे में विचार करते हो, तो वो पॉइंट्स भी आपके साथ मैं इसी वीडियो में डिस्कस करूंगा, एक्सचेंज करूंगा। बहुत ही वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन आपको प्राप्त होने वाली है इस वीडियो के माध्यम से, तो बिना स्किप किए इस वीडियो को आप पूरा ध्यान से जरूर देखिए। शुरू करते हैं, आइए मिलकर सीखते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको डेल्टा एक्सचेंज के बारे में बताना चाहूंगा, जहां क्रिप्टो और उनके मार्केट्स इतने ज्यादा ट्रेंड पे हैं, वहीं ये प्लेटफॉर्म उभर के आता है। डेल्टा एक्सचेंज आपको ना केवल क्रिप्टो करेंसीज में ट्रेड करने देता है, बल्कि आपको इसमें बिटकॉइन के ऊपर फ्यूचर और ऑप्शंस जैसी फैसिलिटीज भी ऑफर करता है और 100 से भी ज्यादा अल्ट कॉइन्स पर 100x leverage provide करता है और बिटकॉइन पे कॉल और पुट ऑप्शन भी प्रोवाइड करता है with zero trading charges on spot pairs. Delta exchange का प्रोडक्ट है रोबो स्ट्रेटेजी। रोबो स्ट्रेटेजी में ऑटोमेटेड ट्रेड्स और स्ट्रेटेजीज आपको मिलती है, मतलब आपको केवल अपना फंड जमा करना है, बाकी सारा काम सिस्टम करेगा, प्रॉफिट से लेकर रिस्क मैनेजमेंट सब कुछ। और ऐसी है इनकी यील्ड स्ट्रेटेजीज जिसके ट्रेड लाइंस देख के आप अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। और अगर आप असली पैसा लगाने से पहले कुछ प्रैक्टिस करना चाहते हो तो इनके यूआई मॉडल से आप वो भी कर सकते हैं। आप इनके वेबसाइट में 30 सेकंड्स में साइन अप कर सकते हैं या ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि आईओएस और एंड्रॉइड दोनों इंटरफेस के लिए अवेलेबल है। डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक के माध्यम से अगर आप साइन अप करते हो तो फीस पर आपको मिलेगा 10% का डिस्काउंट और तीस हजार डॉलर तक का trading bonus भी। तो जरूर चेकआउट कीजिए। डेल्टा एक्सचेंज की जो लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। तो अब बढ़ते हैं हम आज के मेन टॉपिक की तरफ। देखिए, IN और OUT Strategy में दोस्तों कभी-कभी क्या होता है कि आपको काफी बार उस कंपनी में बाइंग करनी पड़ती है, यानी कि डिप्स को खरीदना पड़ता है और टाइमलाइन यहाँ पर डिफाइन नहीं होती है। कोई ये नहीं कह सकता है कि आज जो कंपनी हजार रुपए पर है तो वो 900 पर रुक जाएगी, 800 पर रुक जाएगी, उसके बाद रिवर्सल आ जाएगा, ये डिसाइडेड नहीं होता है। तो इसीलिए हर डिप को बाय करना पड़ता है ताकि रुपी कॉस्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिल सके और जैसे ही 15-20% का एक स्विंग आ जाए उस कंपनी में तो वहां पर प्रॉफिट भी बुक किया जा सके। अब क्योंकि टाइमलाइन यहाँ पर डिफाइंड नहीं है तो यहाँ पर फंडामेंटल्स बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं किसी भी कंपनी के जो आप IN और OUT Strategy के लिए चुनते हो। तो जो ये कंपनी मैं आपके लिए एज ए एग्जाम्पल लेकर आया हूं, पहले इसके फंडामेंटल्स को एक बार देख लेते हैं। देखिए, इस कंपनी के अगर एनुअल रेवेन्यू की बात करें तो हम ये देख सकते हैं 2000 करोड़ के ऊपर की रेवेन्यू इस कंपनी ने क्लॉक कर रखी है। अगर हम मार्च 2015 से देखें, वो एक डिसेंट पीरियड होता है। लास्ट ईयर कुछ ऐसे सर्कमस्टेंसेस थे जिसके वजह से रेवेन्यू में थोड़ा सा डिप हमें देखने के लिए मिल रहा है। नेट प्रॉफिट की अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये भी हम देख पा रहे हैं 500 करोड़ से ऊपर का जो ट्रेंड है वो मेंटेन्ड है अगर हम पिछले तीन सालों की बात करें। और उससे पहले भी अगर हम देखें तो 300 करोड़ का एक आप बेसलाइन मान सकते हो जो 2012 से लेकर हम 2018 तक कंटिन्यूअसली देख पा रहे हैं कि उस बेंचमार्क के ऊपर ही इस कंपनी का एनुअल नेट प्रॉफिट रहा है। अब मैं खुद डिविडेंड देने वाली कंपनियों का शौकीन रहा हूं, तो मैं हमेशा ऐसी कंपनियों का चुनाव करता हूं जो पीरियोडिकली डिविडेंड भी देती हो। तो उससे क्या होता है, एक रेगुलर इनकम अगर अकाउंट में आती रहती है तो वहां पर एक कुशन बन जाता है कि हाँ, कुछ ना कुछ तो प्राप्त हो रहा है। बुरे समय में जब वो स्टॉक नीचे जाता जा रहा है और हम ऐड करते जा रहे हैं और डिविडेंड के रूप में जब उस समय कुछ पैसा आता है तो एक पॉजिटिव वाइब फील आता है। लेकिन ये एकमात्र पैरामीटर नहीं होना चाहिए, लेकिन मैं इसे कंसीडर करता हूं। तो ये जो कंपनी अब मैं एज एग्जांपल आपके साथ शेयर कर रहा हूं, उसी के अगर हिस्टोरिकल डिविडेंड्स को देखें तो वो आपके स्क्रीन के सामने आ रहे हैं। बहुत ही बेहतरीन डिविडेंड यील्ड कंपनी है। आज के समय में मैं मानता हूं कि सवा दो ढाई परसेंट के आसपास का डिविडेंड यील्ड इस कंपनी का जो शेयर है वो रखता है। तो अब हम जानते हैं कंपनी कौन सी है, कंपनी का नाम कौन सा है। भूला नहीं हूं मैं, याद है कि कंपनी का नाम अभी तक मैंने आपको नहीं बताया है। कंपनी का नाम है दोस्तों Mahanagar Gas Limited. मेरा जो ओपिनियन रहेगा वो पहले प्राइस वाली स्ट्रेटेजी को डिस्कस करते हैं, क्योंकि यहीं से मैंने इसे पकड़ा है, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स को पकड़ा है, तो वो चीज पहले डिस्कस कर लेते हैं, उसके बाद मेरे ओपिनियन की बारी भी आ जाएगी कंक्लूजन वाले सेक्शन में। तो ये आप जो चार्ट देख रहे हो अपनी स्क्रीन पर, इसका जो टॉप है वो करीबन साढ़े बारह सौ के आसपास का था, लेकिन यहाँ पर सेफ जोन हम मान सकते हैं साढ़े ग्यारह सौ के आसपास का।
और जो बॉटम है वो लगभग आप देख सकते हो सात सौ रुपए के आसपास है। अब 2017 से लेकर 2021 तक आप इसकी रेंज को देखिए, इसी रेंज में ये खेलता रहा है। तो अगर कोई व्यक्ति मान लीजिए कहीं पर भी बाय करता है लिमिटेड क्वांटिटी में और उसके पास कैपेसिटी है नीचे ऐड करने की, तो डेफिनेटली वो पैसा ज़रूर बना पाएगा। अब ये मल्टी बैगर वाला शेयर नहीं है और इसके पीछे वेरियस रीजंस भी हैं दोस्तों, जैसे कि यहाँ पर डिपेंडेंसी है गैस प्राइसेस पर, यहाँ पर डिपेंडेंसी है पॉलिसीज पर, डिमांड एंड सप्लाई का भी एक बहुत बड़ा रोल प्ले होता है। तो ऐसी कंपनियाँ जहाँ पर आपको प्राइस का पैटर्न क्लियरली दिख रहा है एक लंबी ड्यूरेशन में, वहाँ पर डिसिप्लिन्ड वे में छोटी छोटी क्वांटिटी में एक एक शेयर करके भी अगर कोई खरीदता है हर डिप में और फिर पंद्रह सोलह बीस परसेंट वो जो भी आपका टारगेट प्राइस है, टारगेट प्रॉफिट का प्राइस हो, उसमें अगर प्रॉफिट बुक करता है तो अच्छे खासे गेन्स कमाए जा सकते हैं, बनाए जा सकते हैं पैसे इस स्ट्रेटेजी से भी। कोई ज़रूरत नहीं है बाय एंड होल्ड करने की। अलग कैटेगरी के शेयर्स होते हैं वो मैं मना नहीं कर रहा हूँ, लेकिन अगर किसी को बाय एंड होल्ड नहीं करना है, कोई अगर एक्टिव इन्वेस्टर है, रोज मार्केट को देखता है, खास करके हमारे जो रिटायर्ड सीनियर सिटीजन्स कैटेगरी के लोग होते हैं वो एक्टिवली मार्केट को वॉच करते हैं, तो इंट्राडे, एफ एन ओ इन सब चीज़ों से तो डिलीवरी बेस्ड इन्वेस्टमेंट ज़्यादा बेटर है ना, कि यहाँ पर ऐसी कंपनी में अगर किसी कारणवश समय बिताना भी पड़ा तो डिविडेंड के रूप में कुछ ना कुछ पैसा आ जाएगा, करेक्ट। और अगर इस कंपनी में आपको अच्छे टिप्स मिलते हैं, आप डिसिप्लिन्ड हो, आप अपनी बाइंग को कंट्रोल कर सकते हो, धीरे धीरे कर सकते हो, उस तरह के आपके पर्सनैलिटी है, तो डेफिनेटली ऐसी कंपनी आपको ढूंढनी चाहिए जिनमें पाँच सात साल में जो प्राइस की रेंज है वो एक दायरे में है, अच्छे डिविडेंड यील्ड है, अच्छी रेवेन्यू है, कंपनी का ब्रांड बड़ा है, कंपनी का बिजनेस ऐसा है जो लग रहा है कि आगे भी चलता रहेगा कुछ समय तक, तो ऐसी कंपनियाँ डेफिनेटली आप अपने रडार में रख सकती हो। ऐसा मेरा अपना एक ओपिनियन रहता है। मैं अपने एक्टिव पोर्टफोलियो में ज़रूर ऐसी कंपनियाँ रखता हूँ, लेकिन एक डिस्क्लेमर दे दूँ, इन्वेस्टमेंट की जो सलाह है वो अपने किसी रजिस्टर्ड इन्वेस्टमेंट एडवाइजर से ही लीजिएगा या अपने परिवार के साथ डिस्कस करके ही लीजिएगा। मैं यहाँ पर सिर्फ आपके साथ अपने लिमिटेड नॉलेज के हिसाब से अलग-अलग स्ट्रेटेजीज की चर्चा करता रहता हूँ, अलग-अलग अपॉर्चुनिटीज के बारे में बताता रहता हूँ, ताकि आपको अच्छी जानकारी पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड, इक्विटी मार्केट से रिलेटेड, फिक्स्ड रिटर्न प्रोडक्ट्स से रिलेटेड प्राप्त होती रहे और अच्छे तरीके से आप अपनी फाइनेंशियल प्लानिंग भी कर सको। तो मैं आशा करता हूं कि आपको वीडियो में बताई गई जानकारी पसंद आई होगी। अगर आप सहमति रखते हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। आगे आपको लगता है शेयर करना चाहिए तो ज़रूर इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ, रिश्तेदारों के साथ शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। इसी तरह के पर्सनल फाइनेंस से रिलेटेड वीडियोस आपको देखना पसंद है तो आप मेरे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को दबाइए। क्विक और इजी अपडेट्स के लिए आप हमारा Telegram ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो, जो बिल्कुल भी फ्री है। करते हैं कंक्लूड इस वीडियो को यहीं पर। जल्द मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ किसी और दूसरे वीडियो में। तब तक अपने हेल्थ का और वेल्थ का जरूर अच्छे से ख्याल रखिएगा।